Hi friends, hello and welcome to the channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद कर रहा हूँ बहुत अच्छे से रह रहे होंगे और अपने पढ़ाई और तैयारियों में भी बहुत अच्छे से लगे होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इस वीडियो के बारे में बात करते हैं। सर, यहाँ पे आप लोगों ने एक बहुत ही बड़ी उलझन क्रिएट कर दी है कि आखिर आपको किस में ज्वाइन करना चाहिए, Rrb p.o. में या फिर sbi ja में कंटिन्यू करना चाहिए, राइट? क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे ऐसे जनाब बॉन्ड आप लोग यहाँ पे मतलब ऑलरेडी इस चैनल में जुड़े हुए हो, जिन्होंने एक नहीं दो नहीं कितने सारे ना जाने एग्जाम्स निकाल के रखे हुए हैं। एग्जाम्स निकालते हो आप जनाब और कन्फ्यूज़ करते हो मुझे। हर कोई पूछता है अपने प्रायोरिटी के हिसाब से कि मेरे लिए sbi ja बेटर होगा या फिर मेरे लिए Rrb p.o. बेटर होगा या फिर मेरे लिए कोई और अदर जॉब बेटर होगा। तो सर देखिए, जब आपकी जॉब नहीं हुई थी तो आप कितने ज़्यादा क्यूरियस थे, मतलब जानने के लिए किस सेक्टर में हमें जॉब मिलेगा या फिर किस में हमें जॉब के लिए जाना चाहिए, राइट? कैसा उसका वर्किंग कल्चर होगा, ऑर्गेनाइजेशन कैसा होगा, future benefits, promotion aspects and each and everything related to that. अब वो कन्फ्यूजन दूर हो गई तो अब फिर उसमें आगे बढ़ने के लिए फिर एक दौड़ लग गई। तो सर इतना बड़ा जो ये कॉम्पिटिटिव मतलब एटमॉस्फेयर है जहाँ पे अभी आप रह रहे हो, जिस एज में हो, तो बहुत ही जेन्युइन सा ये क्वेश्चन उठता है कि हमारे लिए बेस्ट या बेटर क्या होगा। तो सब चलिए अब इसको बहुत ही बहुत सरल चीज़ों में आपको मैं समझाता हूँ, जिससे कि आप लोग को एटलीस्ट ये कन्फ्यूज़न दूर हो जाए। हर वो किसी को मैं नहीं जान रहा हूँ कि आपकी प्रायोरिटी क्या है। बहुतों की प्रायोरिटी होती है कि मैं अपने होम पोस्टिंग के लिए मतलब जाऊँ, राइट, मैं अपने घर पे रहते हुए अपना जॉब करूँ। बहुत लोगों में होता है कि मुझे क्या करना है कि मुझे अपने अपने फ्यूचर में career को बहुत आगे ले जाना है, लंबी ऊंचाइयों की तरफ ले जाना है, तो फिर उसके लिए हमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं माँगता है, राइट, बिल्कुल नहीं माँगता है। तो वो लोग क्या करेंगे, वो स्विच करना चाहेंगे। बट फिर भी कन्फ्यूज़न होता है कि आखिर हम छोड़े तो छोड़े कैसे। एक जगह पे जनाब sbi है, है ना, बॉन्ड sbi है, उसका नाम ही काफ़ी होता है। एक जगह पे यार p.o की नौकरी है बट आरआरबी है, तो बट भी लग जा रहा है। एक जगह पे बॉन्ड sbi भी लग जा रहा है, तो नेचुरल सी बात है कन्फ्यूज़न तो होगा ही। बट सर क्या आप लोगों ने इस बात पे गौर किया कि ये कन्फ्यूज़न आपको इसलिए नहीं है कि आपको किस में जाना चाहिए, आपको ये जॉब में कन्फ्यूज़न डिसीजन लेने में शायद इसलिए है क्योंकि आप लोग अभी ये नहीं समझ पा रहे हो कि आप लोग को जिसमें जाना है वो आपके career पॉइंट ऑफ व्यू से या फिर आपके फ्यूचर पॉइंट ऑफ व्यू से आपका नज़रिया क्या है, कितना उसके लिए अप्रोप्रिएट है। समझ गए? नहीं, चलो इजी करके समझाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि आप sbi में अगर ज्वाइन किए हुए हो, sbi में अगर आप जे हो, आप वर्क कर रहे हो, तो अभी आप लोगों ने वहाँ के वर्किंग एटमॉस्फेयर में देखा होगा, बहुत चीज़ें देखी होगी, समझी होंगी, राइट? तो आपको पता हो चल गया होगा कि sbi को किसी भी तरह का और ब्रांडिंग का, नाम का ज़रूरत नहीं है। मैं यहाँ पे काम की बात नहीं कर रहा हूँ कि काम मतलब वो काम की बात नहीं, काम मतलब जो वर्क वहाँ पे आप करोगे अपने ऑर्गेनाइजेशन में उसकी बात नहीं कर रहा हूँ कि कहाँ कितना काम करना पड़ता है, ठीक है। काम हर जगह बैंकिंग इंडस्ट्री में बहुत है, आप हर किसी को काम करना पड़ेगा। अगर फाइनेंशियल सेक्टर में आए हो तो इन चीज़ों को आपको मान के ही चलना होगा। बट अमंग दीज थिंग्स, मतलब इन फैक्टर्स को अगर हटा दो तो फिर sbi को एलिमिनेट करना आरआरबी के लिए या फिर आरआरबी को छोड़ना sbi के क्लरिकल पोस्ट के लिए, how much worth it is, ये क्वेश्चन बहुत ही कॉमन उठता है। तो यहाँ पे आपको अप्रोप्रिएट इस सेंस में देखना होगा सर कि आप अगर अपने बैंकिंग इंडस्ट्री में आके ही आप सेटिस्फाइड रहने वाले हो, बहुत ध्यान से समझना मेरी बात को, आपको कन्फ्यूजन बिल्कुल भी नहीं होगा। अगर आपको एक है कि मुझे इन, अपने इस ऑर्गेनाइजेशन में मतलब बैंकिंग सेक्टर में ही अपने career को बनाना है, यहीं पे मुझे इन फ्यूचर जॉब करनी है, तो फिर आप एक चीज़ देख लो सर कि Sbi जो है वो अभी मार्केट में बेताज बादशाह है, ठीक है। तो इसे फ्यूचर में ग्रोथ पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप कंसिडर करोगे, अगर आप ये सोच के मतलब इंडिविजुअल हो कि banking industry is your final career और आपको यहीं पे रहना है, तो फिर सर Sbi से ऊपर कुछ नहीं है। मतलब फिर आप एपेक्स में चले जाओगे, आरबीआई में चले जाओगे, नाबार्ड, डीसीजीसी ये सब में जा सकते हो, बट अदर देन दीज की आप इससे अच्छा कहीं नहीं जा सकते हो, राइट। ये बहुत बेटर रहेगा आपके लिए, है ना। तो यहाँ पे इस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप रहते हो, सोचते हो, तो फिर आपको Sbi नहीं छोड़ना चाहिए अकॉर्डिंग टू मी। बट अगर आप ये सोचते हो कि मुझे बैंकिंग में ही रहना है, बट ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल मेरे लिए नहीं है कि मतलब मुझे कोई बैंक के नाम से मतलब नहीं है, मुझे अपने डेजिग्नेशन से मतलब है और साथ ही साथ मुझे अपने career को कम टाइम में बहुत आगे ले जाना है। It doesn't matter whether I remain in SBI और be it RRB PO और any of other such banks, if I get promotions and future also if you consider this thing कि अगर मुझे प्रमोशन के बहुत अच्छे चांसेस मिलेंगे, मान लो आप अभी स्केल वन में ज्वाइन करते हो तीन साल के एक्सपीरियंस के बाद आपको डायरेक्टली स्केल थ्री का मौका मिलता है किसी और बैंक में, सपोज आपको मिल जाता है विजया बैंक में, तो आप चलो आरआरबी से बेटर आप चले गए, फिर हो सकता है आपको स्केल फाइव के लाइक कोई पोस्ट मिल जाए किसी प्राइवेट बैंक में। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू को आप बहुत अच्छे से समझिए कि आपके लिए career पॉइंट ऑफ व्यू से क्या ज़्यादा अहमियत रखता है। Sbi की जहाँ तक बात है, आप समझ गए कि बैंक वाइज में अगर आपको career बनाना है स्टेबिलिटी के साथ, वर्कलोड की बात नहीं कर रहा हूँ, अगर सिर्फ career स्टेबिलिटी के हिसाब से बनाने की बात कर रहे हो सर, तो Sbi के ऊपर आप क्या जाओगे, आप एपेक्स में जा सकते हो, राइट। बैंकिंग इंडस्ट्री में career बनाना है तो इधर रह के आप अपने फुलफिल कर सकते हो ड्रीम्स को। बट अगर आपको अपने career पॉइंट ऑफ व्यू में ये आपका सोच है कि मुझे अपने डेजिग्नेशन को आगे ले जाते जाना है कम से कम टाइम में, और doesn't matter for you at all कि आप किस ऑर्गेनाइजेशन में रहते हो, तो RRB is also very good choice. जहाँ तक बात आती है क्लरिकल एंड ऑफिसर की, तो डेफिनेट से एक बात है सर, ये बात समझ लो, समझते ही हो और फिर से बोलना मुझे नहीं लगता है कोई ज़रूरी है, पर हल्का सा हिंट देता हूँ। सैलरी वाइज आप देखोगे तो Rrb p.o. की सैलरी ऑफिसर वाली है, बहुत सारे चेंजेस आरआरबी में हो चुके हैं जो कि पहले नहीं हुआ करते थे, बहुत बेनिफिट्स अब मिलने लगे हैं जो कि Sbi में जे में आपको कम पड़ेंगे इन कंपेरिजन अगर आप करोगे। बट इसका ये मतलब नहीं है कि sbi ja में अलाउंसेज है ही नहीं या फिर ये नहीं है। sbi ja वाली वीडियो देख लो, आपका कंफ्यूजन बहुत अच्छे से दूर हो जाएगा। बट rrb p.o. वाले में ध्यान देने वाली बात यह है कि ऐसा थोड़ी है कि rrb p.o. में अगर आप आ जाते हो तो फिर आप दूसरे में नहीं जा सकते हो, बिल्कुल आ सकते हो जनाब, फिर आप sbi p.o. के एग्जाम डायरेक्टली दे सकते हो, वहाँ पे भी आप प्रमोशन पा सकते हो। बट यहाँ पे प्रॉब्लम कंफ्यूजन सिर्फ और सिर्फ इस बात पे होगी कि आपको ये जो डर होता है ना इन फ्यूचर क्या होगा वो आपको नहीं पता है। आपको क्या दुनिया में किसी को नहीं पता है कि अगर मैं आरआरबी में चला जाता हूँ, अगर आप Sbi में ऑलरेडी जॉब कर रहे हो, क्या गारंटी है फिर मैं Sbi में आ ही पाऊँगा, है ना, ये वाली फीलिंग आ जाती है। तो ये चीज़ों को आप बहुत बारीकी से अपने अपने लाइफ में ध्यान दीजिए, आपकी क्या प्रायोरिटीज़ है वो आप ही जानते होंगे सर, बट आपको इससे कंफ्यूजन दूर होने में थोड़ा बहुत बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो सर आप थोड़ा सा ध्यान दे लीजिए कि आपकी प्लेस ऑफ पोस्टिंग कहाँ है, आपके लिए फेवरेबल क्या है, आपका फ्यूचर एस्पेक्ट क्या है, आप आगे क्या चाहते हो, आपका करियर किस तरफ मुड़ सकता है, आपको क्या लगता है कि आप अपने करियर को within next two to three years में आप कहाँ ले जा सकते हो, तो आपके लिए कौन क्या बेटर रहेगा वो आप इस अकॉर्डिंगली चॉइस करो। अदरवाइज एक क्लरिकल है, एक ऑफिसर है, तो आप बहुत अच्छे से समझ सकते हो कि designation wise, rank wise S B I J comes under किसके, R R B J के, but in the terms of branding and name and fame जो भी आप कह लो तो आपको अच्छे से पता होगा कि S B I J has got no competitors at present, है ना। तो यही था सर एक छोटी सी बात जो कि मैं आप लोग को इस वीडियो के थ्रू बताना चाह रहा था। होप कर रहा हूँ समझ गए होगे, बट स्टिल अगर आपको कोई डाउट्स हैं तो फिर आओ कमेंट सेक्शन में पूछो। और सर एक बात बताया तो कंफ्यूज मत करो, जो डिसाइड कियो वही करो, बस इन छोटी छोटी चीज़ों को फॉलो करो, बाकी फिर कोई कंफ्यूजन आपके लाइफ में नहीं रहेगा। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.